हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Trickinfo पे। तो आज एक और न्यू वीडियो लेकर आया हूँ मैं आपके लिए। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, क्योंकि आप लोगों की वजह से ही मैं अभी तक यहाँ पहुँच पाया हूँ। फाइनली मेरा जो Google Adsense का जो पिन था वो मेरे होम एड्रेस पर आ चुका है। तो मैं फटाफट आपको दिखा देता हूँ कि आपको इसमें वेरिफिकेशन कैसे करवानी है, और मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें स्टेप बाय स्टेप कैसे कैसे आपको करना है, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यही है वो पोस्ट जो Google Adsense Pin की है, जो मेरे घर पर आई है। और बैक साइड में आप देख सकते हैं Google Adsense लिखा हुआ है। तो मैं फटाफट आपको फ्रंट और बैक लुक दिखा देता हूँ, उसमें क्या क्या चीज़ें लिखी हुई हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Google Adsense लिखा हुआ है, स्पीड पोस्ट नंबर, ये मेरा एड्रेस है और यहाँ पे ये एड्रेस है जहाँ से ये आया है, ठीक है। और ये इसकी बैक साइड है जहाँ पे केवल Google Adsense लिखा हुआ है। तो मैं फटाफट इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं रिमूव साइड, यहाँ से मुझे इसे फाड़ना है। तो थ्री साइड है, तो मुझे तीनों साइड से फटाफट से मैं इसे फाड़ लेता हूँ। तो ये मेरा कंप्लीट हो चुका है, इसे रखते हैं साइड में और इसे करते हैं अब ओपन। तो देख सकते हैं आप क्या क्या चीज़ें मेंशन है इसमें। सबसे पहले Google AdSense, your Google AdSense personal identification number pin, ठीक है। और ये मेरा पिन है, your pin zero one double zero four one. और यहाँ इसके लेफ्ट में step one, step two, step three, step four, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है। तो सब आप इसे वीडियो को पॉज करके सब कुछ पढ़ सकते हैं और कर सकते हैं। तो मैं मुझे क्या कुछ नहीं करना ज़्यादा, मैं आपको करके दिखा देता हूँ। इससे पहले आप देख सकते हैं इसके लेफ्ट में क्या क्या लिखा हुआ है। सब कुछ इसमें गूगल गूगल लिखा हुआ है, दिखने में काफ़ी अच्छा है। और मैं वापस आपको एक बार ये पोस्ट दिखा देता हूँ सब कुछ करने से पहले, देख सकते हैं आप। तो करते हैं अपनी वीडियो स्टार्ट। सबसे पहले मुझे क्या करना है, अपना गूगल ओपन करना है, वहाँ पे सर्च पे टाइप करना है एडसेंस लॉगिन। जिनकी आईडी नहीं बनी हुई है वो मेरी लास्ट वीडियो देख सकते हैं। मैंने कुछ वीडियो पहले ये वीडियो बनाई थी कि आपको इसमें अकाउंट कैसे बनाना है, ठीक है। तो जब आप एडसेंस लॉगिन पे सर्च करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन होगा। आपको सिंपली यहाँ Google Adsense देख सकते हैं आप, Google Adsense पे क्लिक करना है और आपके सामने ये पेज ओपन होगा। आपको इसके रिफ़्रेश होने के लिए एक दो सेकेंड वेट करना है। जब आपके सामने ये लिखा हुआ आ जाएगा your payment are on hold because you need to verify your address. आप सिंपली एक्शन पे भी क्लिक करके कर सकते हैं। मैं वैसे एक्शन पे ही क्लिक करके करूँगा, और नहीं तो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री लाइन दे रखी हैं। मैं आपको इन पे भी क्लिक करके दिखा देता हूँ एक बार। जरा नीचे पेमेंट का ऑप्शन आ गया, मुझे क्या करना है, मुझे पेमेंट पे क्लिक करना है। जैसे ही मैं पेमेंट पे क्लिक करूँगा यहाँ पे पेमेंट इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आ जाएगा। जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप नीचे की तरफ जाएंगे स्क्रॉल करके, यहाँ पे भी वेरीफाई का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो मैं फटाफट आपका यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ your payment are all action से। एक्शन पे मुझे सिंपली क्लिक करना है और आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे देखिए verify your identity, confirm your personal information to get your account. नीचे की तरफ जाएंगे, आइडेंटिटी वेरिफिकेशन मेरी कंप्लीट है पहले से ही, एड्रेस वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है मुझे। और enter the pin we mailed your billing address, तो मुझे यहाँ पे छः डिजिट का वेरिफिकेशन पिन डालना है। You have three attempt remaining, यानी कि आप केवल तीन बार ये कर सकते हैं, चौथी बार के लिए आपको मेल करना पड़ेगा, तब जाके आपका पिन जनरेट होगा। नहीं तो जो सिंपल प्रोसेस है वो थ्री स्टेप का ही होता है केवल। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट अपना छः डिजिट का वेरिफिकेशन पिन डाल देता हूँ जो मेरा होम एड्रेस पे आया था, और सिंपल इसे सबमिट कर दूँगा। तो मैंने अपना पिन डाल दिया है। इसके बाद मुझे क्या करना है, सिंपल अपना सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा, एक या दो सेकंड करने वेट करने के बाद ये मेरा कंप्लीट हो जाएगा। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुकी है और एड्रेस मेरा वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो चुका है। ज़्यादा कुछ नहीं करना, मैं आपको बैक करके एक बार दिखा देता हूँ। यो यहाँ पे वापस लिखा हुआ आ गया, मुझे कुछ नहीं करना, एक बार पेज को रिफ़्रेश करना है। जैसे ही मैं पेज को रिफ़्रेश करूँगा ये यहाँ से लिखा हुआ भी हट जाएगा, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो आप देखिए मेरा यहाँ से हट चुका है ये, और बहुत ही सिंपल स्टेप था, आपको इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करना। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सब, सब कुछ बता दिया है, आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है, कुछ करेक्शन नहीं करना है इसके अंदर, ठीक है। तो अब मेरे को अपना जो फाइनल स्टेप है बैंक डिटेलिंग का, ठीक है, अ, मैं कुछ दिन बाद एक और वीडियो बनाऊंगा अपनी बैंक डिटेल ऐड करने के लिए। वहाँ से आप देख सकते हैं कि आपको वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद अपनी बैंक डिटेल कैसे फिल करनी है, ठीक है। Thanks for watching this video and SUBSCRIBE this channel.